Hello friends, welcome to my channel Sami Khan. Friends, आज इस वीडियो में एक बड़ी अपडेट शेयर करने वाला हूं। साब मोबाइल एप्लीकेशन से stc pay में मनी ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। जैसे कि आप पहले सदाद नंबर के थ्रू stc pay में पैसा ट्रांसफ़र करते थे, अब वो बिल्कुल बंद हो गया है। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ चेक करके दिखा देता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। साब मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लें। यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड इंटर करके प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना पासवर्ड इंटर कर दिए हैं, आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो इसके बाद आपके मोबाइल पे फोर डिजिट का वेरिफिकेशन कोड आएगा, उसको आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपको इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे पेमेंट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे वन टाइम पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे सर्च बार में कंपनी नेम और Biller Code इंटर करना है। तो चलिए हम stc pay का Biller Code इंटर करते हैं, जो कि है 207। stc pay का Biller Code 207 है। तो जैसे ही हम यहाँ पे 207 इंटर करते हैं, ये Biller code no biller category found आ रहा है। तो अब ये मुश्किल हो गया, यहाँ से हम पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। जैसे कि पहले हम सदाद नंबर के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र करते थे, यहाँ पे Biller Code इंटर करते थे, उसके बाद stc pay आता था। तो ये अब प्रोसीजर बिल्कुल sabb Bank ने बंद कर दिया है फ़िलहाल अभी तक। तो चलिए अब हम यहाँ पे stc pay सर्च कर लेते हैं कि सर्च करने के बाद क्या आता है। तो stc pay सर्च करने के बाद सेम मैसेज आ रहा है, नो Biller कैटेगरी फाउंड। तो अभी हम साब एप्लीकेशन से stc pay में पैसे नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा।